Hello friends, welcome back to my channel step by step gardening. Friends, आज हम लोग Aralia plant के बारे में बात करेंगे। देखिए मेरा प्लांट का क्या कंडीशन हो गया है, बिल्कुल बेजान हो गया है, सारी पत्तियां गिर गई हैं, जबकि ये प्लांट बहुत ज़्यादा हेल्दी और ग्रीनिश लुक दे रहा था। जब मैंने इसकी केयर वीडियो बनाई थी तो ये प्लांट बहुत ज़्यादा हेल्दी था, काफ़ी अच्छी ग्रोथ हो रही थी प्लांट की। मेरे पास ओल्ड पिक पड़ी होगी तो मैं आप लोगों से स्क्रीन पर शेयर कर दूँगी कि कितना ग्रीनिश लुक दे रहा था। लेकिन आप देखिए सारा का सारा प्लांट बिल्कुल खाली खाली हो गया है, सारी लीव्स इस तरह से गिर चुकी हैं। एक्चुअली इस पर पेस्ट ने अटैक कर दिया है। स्पाइडर माइट जो पेस्ट होता है उसका अटैक हो गया है। और गार्डन में इतने प्लांट होते हैं कि हर एक प्लांट पे नज़र नहीं जाती, और मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ। ये कुछ plants के बीच में पड़ा हुआ था और मेरी नज़र नहीं पड़ी इस पर, और ये पेस्ट की चपेट में आ गया। तो ऐसी प्रॉब्लम आती रहती है गार्डनर के साथ। कुछ प्लांट ऐसे कॉर्नर में रहते हैं जिन पे हमारी नज़र नहीं पड़ती, इसी वजह से आज इस प्लांट की ऐसी कंडीशन हो गई। बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा है क्योंकि बहुत अच्छी ये ग्रोथ कर रहा था, समर सीजन इसका ग्रोइंग टाइम है। तो अब ये प्लांट बहुत बुरी कंडीशन में है। देखिए इसकी कैसी हालत हो रही है, ये देखिए, देखिए किस तरह से प्लांट के लीफ पे पेस्ट का अटैक हो रखा है। ज़्यादातर जितने भी पेस्ट होते हैं वो लीफ की बैक साइड में लगते हैं, हमें पता ही नहीं चलता। ऊपर से लीव्स का कंडीशन ठीक ठीक रहता है और पीछे से ये लोग प्लांट को डैमेज करते रहते हैं, नुकसान पहुंचाते रहते हैं। तो देखिए एक भी लीफ इसमें बची नहीं है, जितनी भी लीव्स आपको दिख रही है ना वो सारी की सारी लीव्स इस तरह से अफेक्टेड हो गई है। देखिए कैसी हो रखी है, पूरा वाइट हो गया है लीव्स, और इस तरह से कुछ हल्के हल्के से इसमें जाले भी दिख रहे हैं। ये कुछ देखिए इस तरह से जितनी भी लीव्स मैं आपको दिखाऊंगी ऐसा ही हो गया है, क्योंकि जितने भी स्पाइडर माइट है ना उन्होंने पूरा लीफ को कवर कर लिया। ये देखिए हल्का सा टच करते ही मेरे हाथ में आ गया, मतलब इन लीव्स में बिल्कुल भी जान नहीं है। और देख सकते हैं पूरा जो पॉट है ना वो पत्तियों से भरा पड़ा है। सारी लीव्स इस तरह से देखिए, यहाँ से सारी लीव्स निकल गई है, लीव्स टूट टूट के गिरती जा रही है क्योंकि इनमें बिल्कुल जान नहीं बची है। तो आप ऐसी प्रॉब्लम फेस ना करें, इसलिए मैंने सोचा एक छोटी सी वीडियो बना के आप लोगों से शेयर कर दूं कि इस प्लांट को अगर इस कंडीशन में पहुंच जाए तो इसे ट्रीट कैसे करना है, इसे बचाना कैसे है। मेरी तो जैसे ही नज़र पड़ी इस प्लांट पे, मैंने अर्ली मॉर्निंग इस पे पेस्टिसाइड का स्प्रे कर दिया था। देखिए जैसे ही टच कर रहे हैं ना ये लीव्स हाथ में आ जा रही है। और ये सारे के सारे जितने देख रहे हैं आप, ये सारे स्पाइडर माइट है। इतने बारीक होते हैं कि हम लोग इन्हें ठीक से देख भी नहीं सकते, बस ये वाइटनेस है ना जो, ये स्पाइडर माइट ही है। तो मेरा पूरा ही प्लांट खाली हो चुका है। अर्ली मॉर्निंग ये जो मेरा पेस्टिसाइड है इसे मैंने स्प्रे कर दिया था, अच्छी तरह से स्प्रे कर दिया था। मैंने इस पॉट को ऐसे तिरछा किया और पत्तियों के बैक साइड में ही ये लोग अटैक करते हैं ना, तो मैंने ऐसे पत्तियों की बैक साइड में खूब अच्छे से स्प्रे कर दिया है। तो जो लीव्स बच जाएंगी ठीक है, लेकिन अब जो लीव्स गिर चुकी हैं वहाँ से न्यू न्यू स्टेम निकल आएंगी, नई ग्रोथ हो जाएगी। तो अभी भी टाइम है, मेरा प्लांट बच गया, अदरवाइज़ कुछ दिन और मैं नहीं देखती तो पूरा का पूरा प्लांट इनकी चपेट में आ जाता और मैं इस प्लांट को खो देती। तो अगर आप ऐसी प्रॉब्लम को फेस करते हैं तो आप अपने प्लांट को किस तरह से ट्रीट करेंगे मैं आप लोगों को बता देती हूँ। आपके प्लांट में किसी भी तरह के पेस्ट का अटैक होता है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, प्लांट पे पेस्टिसाइड का स्प्रे करना है। इस पे नीम ऑयल जल्दी काम नहीं करता, नीम ऑयल हल्का ही होता है। दो चार पेस्ट लगे हों तो नीम ऑयल स्प्रे कर सकते हैं, लेकिन इतने हैवी क्वांटिटी में जब पेस्ट लगते हैं ना, तब आपको अच्छी सी पेस्टिसाइड का स्प्रे करना पड़ता है ताकि जो लीव्स हैं, जो प्लांट है, उसे हम लोग बचा सकें। तो मैंने ही ऐसा ही किया है, तो आपको भी ऐसा ही करना पड़ेगा। मैंने पेस्टिसाइड का स्प्रे कर दिया बैक साइड में भी और फ्रंट पे भी, और इवन मैंने सॉइल में भी थोड़ा-थोड़ा पेस्टिसाइड स्प्रे कर दिया था। तो आप क्या करोगे, प्लांट पे पेस्टिसाइड का स्प्रे तो करना ही करना है, जिससे तुरंत पेस्ट मर जाएं क्योंकि बहुत बारीक होते हैं। उसके बाद जो भी सॉइल है ना आपकी, सॉइल में गुड़ाई करके उसमें थोड़ा सा नीम खली पाउडर भी ऐड कर दीजिए। मैं हर वीडियो में बताती हूँ कि आप किसी भी तरह का SoilMixture बना रहे हैं, प्लांट लगा रहे हैं या कोई Compost ऐड कर रहे हैं या कोई फर्टिलाइज़र ऐड कर रहे हैं, तो हर एक चीज़ में आपको नीम खली पाउडर ऐड करना है। पाउडर अगर सॉइल में रहता है तो पेस्ट का अटैक होता ही नहीं है। तो मेरे गार्डन में भी इतने सारे प्लांट हैं कि हर प्लांट की प्रॉपर केयर नहीं हो पाती है, तो कुछ प्लांट की कंडीशन ऐसी हो जाती है। तो आप इस तरह से करेंगे ना, अगर सॉइल में ही गुड़ाई करके नीम खली पाउडर डाल देंगे तो पेस्ट का अटैक नहीं होगा। तो अब मैं भी ऐसा ही करूँगी। मैंने पेस्टिसाइड तो ऑलरेडी डाल दिया है इस पर, लेकिन अब इसकी गुड़ाई करके और इसमें भी नीम खली पाउडर ऐड करके उसमें हल्की सी वाटरिंग कर दूंगी। ये पेस्ट लगते क्यों हैं? ज़्यादातर मॉइस्चर बढ़ जाने की वजह से भी पेस्ट लग जाते हैं। कई बार हम लोग वाटरिंग ज़्यादा कर देते हैं तब पेस्ट लग जाते हैं, या फिर लो लाइट में रख देते हैं वहाँ पर जहाँ लाइट नहीं पड़ती, Sunlight नहीं मिलती प्लांट को, और धीरे धीरे मॉइस्चर बढ़ जाता है और उसमें पेस्ट का अटैक हो जाता है। ये पेस्ट जो होते हैं ज़्यादातर मॉइस्चर में ही पैदा होते हैं। तो मेरा भी ऐसा ही हुआ। ये ग्रीन नेट में था, ऊपर से दो चार प्लांट के बीच में पड़ा हुआ था और ऊपर से देखिए सॉइल, ये सॉइल हमेशा गीली रहती है, यहाँ पे Sunlight आती नहीं है और कभी बारिश हो गई तो एक बार गीला हो गया तो पंद्रह बीस दिन तक ये गीला ही रहता है। इसमें मैंने कब से वाटरिंग नहीं किया, फिर भी सॉइल गीला है, क्योंकि यहाँ पे Sunlight नहीं मिल पाती और सॉइल ड्राई ही नहीं होती, और इस वजह से धीरे धीरे मॉइस्चर बढ़ जाने की वजह से इस लीव्स पे पेस्ट ने अटैक कर दिया। तो अब इसका यही ट्रीटमेंट है, पेस्टिसाइड का स्प्रे करना है और मिट्टी में गुड़ाई करके नीम खली पाउडर ऐड करना है। तो आपका प्लांट फिर से रिकवर हो जाएगा, ग्रोथ करने लगेगा और प्लांट फिर से हरा भरा हो जाएगा। देखिए पूरा खाली हो रखा ना, इसमें नई ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी कुछ ही दिनों में। अब मैं इसे थोड़ा सा लाइट में रखूँगी जहाँ इसकी मिट्टी थोड़ी सी ड्राई हो जाए और इसमें फंगस वगैरह के चांसेस ना बने।
तो ये थी इसकी ट्रीटमेंट। आपके प्लांट में भी कुछ ऐसा होना तो प्लीज़ फटाफट उसकी ट्रीटमेंट कर लीजिए, तभी प्लांट बच पाएगा, अदरवाइज़ आपका प्लांट भी बचाना मुश्किल हो जाएगा। मेरा तो टाइम रहते मेरी नज़र पड़ गई तो मैंने इसे बचा लिया है, अब ये डैमेज नहीं होगा, मरेगा नहीं। देखिए किस तरह से कवर कर रखा है पूरे पेस्ट ने। ये ग्रीन कलर का रहता है लेकिन वाइट हो गया है क्योंकि सारे के सारे पेस्ट हैं। तो अभी मैंने इस पे पेस्टिसाइड डाला है, इसमें नीम खली पाउडर डालूँगी। साथ में मैं दो तीन दिन के बाद फिर से हल्का सा स्प्रे करूँगी कि अगर कुछ पेस्ट बच भी गए हो ना तो वो भी मर जाए, मेरा प्लांट बच जाए। तो ऐसा आपको भी करना है, इसलिए मैंने सोचा एक छोटी सी वीडियो बना के दोस्तों से शेयर कर दूँ कि कुछ लोग के प्लांट में पेस्ट लग जाते हैं तो वो लोग परेशान होते हैं कि हम क्या करें, कैसे अपने प्लांट को बचाएँ। और वो पेस्ट बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं, दिन रात उनकी ग्रोथ बढ़ती रहती है, तो वो पूरी प्लांट को ही कवर कर लेते हैं, फिर प्लांट को बचाना मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए ये वीडियो अपलोड कर रही हूँ कि आप इस वीडियो को देख के अपनी वो प्रॉब्लम सॉल्व कर पाएंगे और आप लोग को बहुत हेल्प मिल जाएगी पेस्ट को ट्रीट करने में। तो मुझे यकीन है आप लोग को ये छोटी सी वीडियो पसंद आएगी, और पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों से शेयर कर दीजिए ताकि वो भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सके। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि notification आती रहे और आप मेरी वीडियो देखते रहें और अपने प्लांट की केयर करते रहें। जल्दी किसी नए टॉपिक पे आप लोगों से फिर मिलती हूँ, तब तक अपना और अपने प्लांट का अच्छे से ख्याल रखिए। Bye friends, happy gardening.